हेलो गाइस, स्वागत है हमारे चैनल Bsc education lecturers में। आज हम पढ़ रहे हैं Bsc final year Maths 2nd paper Riemann समाकलन यूनिट फर्स्ट। ठीक है, तो क्वेश्चन है prove that LPF equal than and less than UPFC। ठीक है, less than and equal than UPFC। तो सबसे पहले अपन ने जो पिछली वाली वीडियो की थी, तो पिछली वाली वीडियो देखने के लिए आप लोग प्लेलिस्ट पर जाइए, तो आप लोगों को पिछली वाली वीडियो इसकी दिख जाएगी। उसमें रीमान समाकलन की आप लोगों को डेफिनेशन बताई हुई है। तो सबसे पहले ऐसे क्वेश्चन जैसे कि एलपीएफ और यूपीएफ निकालना हो तो उसके लिए अपन को सबसे पहले डेफिनेशन लिखनी होगी। तो पूरी रीमान समाकलन की यहाँ पे अपन डेफिनेशन लिखते हैं। तो माना आई एक अंतराल है, ये तो आप लोगों को पता है, ठीक है, तो आई ए बी अंतराल है तथा जो पी है वो आई का विभाजन है। जो आई का विभाजन है वो इस प्रकार है कि P is equal to A is equal to X zero, X one, X two, X three, dash dash X N is equal to B. ये हो गया अपना विभाजन। किस प्रकार है कि एक्स जीरो लेस देन है एक्स वन से, एक्स वन लेस देन है एक्स टू से और डैश डैश लेस देन है एक्स एन से। ठीक है, इस प्रकार अपन का विभाजन दिया गया है तथा X zero, X one, X one, X two, X two, X three, X R minus one, X R, X N minus one, X N, ये अपन के आई के उप अंतराल दिए गए हैं। ये जो अपन की ये है ये उप अंतराल कहलाते हैं और ये विभाजन पी है। ठीक है, अब इसके बाद अपन ये देखते हैं कि इसमें आई आर कैसे निकालते हैं। आई आर निकालने के लिए अपन को जो ये आगे का पद होता है, ये एक्स आर माइनस वन, ये छोटा कहलाया और ये एक्स आर बड़ा कहलाया, तो एक्स आर माइनस वन पहले लिखेंगे और एक्स आर बाद में, ये अपन का आई आर हो गया। अब बात आती है डेल एक्स आर कैसे निकालते हैं, तो डेल एक्स आर निकालने के लिए अपन को ये जो बड़ा वाला पद है बड़े में से छोटा घटाएंगे तो डेल एक्स आर आ जाएगा। ये अपनी होगी रीमान समाकलन की डेफिनेशन। ठीक है, ये रीमान समाकलन की डेफिनेशन के बाद अपन को रीमान समाकलन की डेफिनेशन से वी नो दैट, मतलब हम जानते हैं रीमान समाकलन से कि जो स्मॉल एम आर है वो equal then and less than है कैपिटल एम आर से। ठीक है, अब दोनों पक्षों में ये तो अपन को समझ में आ गया कि small M R less than and equal than capital M R से, तो दोनों पक्षों में डेल एक्स आर से गुणा कर दो ये वाला। ठीक है, इसका गुणा करेंगे तो small M R into del X R equal than and less than, less than and equal than capital M R into del X R से। ठीक है, अब बात आती है इसमें अपन को, क्योंकि आप देखो ये अपन ने डेल एक्स आर से क्यों गुणा किया ये भी पता होना चाहिए। ये अपन ने इसलिए गुणा किया है क्योंकि जो एल पी एफ है ये अपन का, इसका जो बराबर होता है एल पी एफ बराबर होता है, अ, sigma R is equal to one tends to N small M R into del X R. तो देखो अपन का स्मॉल एम आर और कैपिटल एम आर तो था लेकिन डेल एक्स आर नहीं था, क्योंकि अपन इसी प्रकार से क्वेश्चन बना रहे कि ताकि ये सिद्ध हो जाए, तो अपन इसमें डेल एक्स आर से दोनों पक्षों में गुणा कर दिया। अब इसके बाद अपन को जरूरत पड़ती है sigma R is equal to one tends to N की, तो दोनों पक्षों में sigma R is equal to one tends to N लेंगे अपन, तो इसमें लेंगे, इसके बाद अपन दोनों में लो ये ले लिया तो ठीक है, sigma R is equal to one tends to N small M R into del X R.
Less than and equal than sigma r is equal to one tends to n capital M R into del x. दोनों पक्षों में अपन ने sigma r equal to one, r is equal to one tends to n ले लिया। अब इसके बाद ये अपन की वैल्यू कहीं की बन गई, एल पी एफ की, और ये बन गई यू पी एफ की। ठीक है, तो एल पी एफ, इसकी वैल्यू एल पी एफ और इसकी यू पी एफ, और ये यही अपन को सिद्ध करना था, तो ये अपन का प्रूफ सिद्ध, सिद्ध हो गया। ठीक है, तो सबसे पहले ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग इसे जरूर कीजिएगा और वीडियोस को पूरा देखिएगा, और वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thank you.